गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स। तो आज हम ये ह्यूमन हेल्थ चैप्टर की शुरुआत करना चाहेंगे और ह्यूमन हेल्थ चैप्टर हमारा अब नेक्स्ट चैप्टर है। लास्ट लेक्चर में हमने इवोल्यूशन के बारे में डिस्कस किया था। अब हम next chapter human health and disease के बारे में शुरू करेंगे। तो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है human health and disease. Human health and disease. तो हम सबसे पहले इसमें आज एक टॉपिक पढ़ेंगे कि हम सबसे पहले ये बताना चाहेंगे कि एक क्वेश्चन से हम शुरुआत करेंगे इसमें, हाउ FEVER इज प्रोड्यूस्ड। देखिए, हम डिफरेंट डिसीज पढ़ते हैं इस चैप्टर के अंदर, बट हम एक टॉपिक को इग्नोर कर देते हैं कि ये हम कभी नहीं पढ़ते कि हाउ FEVER इज प्रोड्यूस्ड, FEVER कैसे प्रोड्यूस होता है। जब भी कोई बीमारी हमें होती है तो FEVER कैसे प्रोड्यूस होता है, इस बारे में हम आज थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। ठीक है, तो अब देखिए इस प्रकार ये एक सेल होती है हमारी मैक्रोफेज सेल, आपने सुनी होगी आप सभी ने। इस तरह से ये हमारी मैक्रोफेज सेल होती है। मैक्रोफेज सेल हम सभी जानते हैं कि एक तरह की फैगोसाइटिक सेल होती है और immune system में ये हमारी एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल की तरह भी काम करती है। तो मैक्रोफेज सेल का यहाँ पे न्यूक्लियस है और यहाँ पर ये इंजेस्ट कर रही है एक bacteria को। सपोज कीजिए कि ये एक bacteria को इंजेस्ट कर रही है इस तरह से, और ये bacteria सपोज कीजिए ग्राम नेगेटिव bacteria है। ठीक है, तो ये bacteria ग्राम नेगेटिव bacteria इस मैक्रोफेज ने जब एनगल्फ किया तो हम सभी जानते हैं कि ग्राम नेगेटिव bacteria क्या प्रोड्यूस करता है, endotoxin. क्या प्रोड्यूस करता है, एक तरह का टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिसका नाम होता है endotoxin. तो मैक्रोफेज क्या करेगा, मैक्रोफेज ने क्या किया, इसको एनगल्फ किया। Macrophage ingest gram negative bacteria, gram negative bacteria को मैक्रोफेज ने इंजेस्ट किया और इंजेस्ट करने के बाद ये bacteria क्या करेगा, मैक्रोफेज सेल के अंदर, हम सभी ने ब्लड सेल्स पढ़ी है, व्हाइट ब्लड सेल पढ़ी है उसके अंदर, और व्हाइट ब्लड सेल जो मोनोसाइट होती है, मोनोसाइट से ही मैक्रोफेज बनती है। ठीक है, तो ये जो मैक्रोफेज है, जब इसने ये ग्राम नेगेटिव bacteria एनगल्फ किया तो एनगल्फ करने के बाद ये एक बहुत बड़ा वैक्यूल यहाँ पे बनता है एक्चुअली।
और उस वैक्यूल के अंदर ये bacteria को डाइजेस्ट किया जाता है। एक बहुत बड़ा ऐसे वैक्यूल बनेगा और उस वैक्यूल के अंदर इस ग्राम नेगेटिव bacteria को डाइजेस्ट किया जाएगा इस तरह से। तो ये जो ग्राम नेगेटिव bacteria है इस वैक्यूल के अंदर पैक हो चुका है, देखिए। और जब इसको डाइजेस्ट किया जाता है तो endotoxin की खास बात होती है कि endotoxin तब प्रोड्यूस होता है जब ग्राम नेगेटिव bacteria की डेथ हो जाती है, तो उसके बाद ये endotoxin प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर तो हमारा है वैक्यूल, और ये आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये ग्राम नेगेटिव bacteria की डेथ के बाद रिलीज होता है endotoxin, और ग्राम नेगेटिव ही सिर्फ endotoxin रिलीज करते हैं, ग्राम पॉजिटिव bacteria कभी भी रिलीज नहीं करते। तो जैसे ही bacteria digested by macrophage inside vacuole releasing endotoxin, और जैसे इस bacteria को तोड़ा जाता है तो bacteria के टूटने से क्या रिलीज होता है, endotoxin. Bacteria के अंदर जो endotoxin पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं, एक्चुअली उसका नाम होता है lipid A. Lipid A is the endotoxin part of bacteria. तो ये जो bacteria रिलीज होता है, bacteria का ये पार्ट endotoxin जब रिलीज होता है तो इसके रिस्पॉन्स में मैक्रोफेज क्या रिलीज करती है, macrophage release cytokine molecules, cytokines molecule like IL-1 and TNF. इनकी फुल फॉर्म क्या है, interleukin. What are these cytokine molecules क्या होते हैं हमारे अंदर, आप लोगों ने पढ़ा होगा। साइटोकाइन मॉलिक्यूल्स होते हैं जो एक, अ, सेल से दूसरे सेल तक मैसेज लेके जाते हैं, ये मैसेंजर के तरह, की तरह काम करते हैं। और, अ, ये दो तरह के यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं, tumour necrosis factor and, uh, interleukins. तो ये दोनों जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो साइटोकाइन केमिकल्स हैं, इनको एक तरह से हम Pyrogens कह सकते हैं। ये FEVER प्रोड्यूस करने में हेल्प करेंगे बेसिकली। इन दोनों को हम Pyrogens के नाम से भी जान सकते हैं because they help to produce fever. तो इस मैक्रोफेज सेल के अंदर क्या प्रोड्यूस होंगे? साइटोकाइन मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस होंगे। जैसे ही endotoxin रिलीज हुआ इस सेल के अंदर, तो ये जो केमिकल्स हैं ये क्या है? cytokines. तो these cytokine chemicals कहाँ जाएंगे? ब्लड वेसल्स के अंदर जाएंगे। ब्लड वेसल्स से वो कहाँ जाएंगे? ब्रेन में hypothalamus. हम सभी ये जानते हैं हमारी बॉडी का टेम्परेचर कौन कंट्रोल करता है? Hypothalamus. Hypothalamus control the body temperature, ठीक है। तो ब्लड वेसल से ये साइटोकाइन मॉलिक्यूल्स कहाँ पे जाएंगे? आपके hypothalamus के पास। Hypothalamus हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करता है। बहुत सारे काम होते हैं hypothalamus के, हंगर, ईटिंग, बहुत सारी चीज़ें हैं। और आपकी एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये सुप्रीम कमांडर इसको हम कहते हैं, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन्स जितने भी प्रोड्यूस होते हैं इसी की वजह से प्रोड्यूस होते हैं। और ये सबसे इंपॉर्टेंट काम हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करता है ये। सो साइटोकाइन मॉलिक्यूल्स अब आपके मैक्रोफेज से निकल के कहाँ गए? ब्लड वेसल्स में। अब ब्लड वेसल्स से ये कहाँ जाएंगे? Hypothalamus में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका hypothalamus है, this is our hypothalamus. And तो बेसिकली ये ओवरऑल मैकेनिज्म हम बता रहे हैं कि किस तरह से आपका FEVER आता है, ठीक है। तो जैसे ये साइटोकाइन केमिकल्स ब्रेन के hypothalamus में पहुंचेंगे तो यहाँ पर प्रोस्टाग्लैंडिन मॉलिक्यूल रिलीज होंगे। Prostaglandin molecules are lipid molecules basically, prostaglandins. तो they are the lipid molecules which help to raise the temperature in the which help to raise the temperature within the with the uh, within the hypothalamus. So cytokines moves in hypothalamus, और hypothalamus के अंदर क्या होगा? And form the prostaglandin. Hypothalamus के अंदर क्या बनेगा? Prostaglandin. और prostaglandin रेज करेंगे टेम्परेचर को बॉडी की। It raise the temperature of <clears throat> body.
और अल्टीमेटली FEVER प्रोड्यूस होगा। फिर FEVER को हम जनरली पायरेक्सिया के नाम से भी जानते हैं। तो जो भी पैथोजन होते हैं, जो डिसीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, कई बार वो FEVER भी प्रोड्यूस करते हैं। So this is the overall mechanism how FEVER is produced. तो इसके साथ मैं डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ क्वेश्चंस भी पूछूँगा, आप प्लीज़ उसको आंसर कीजिएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और भी ऐसी अच्छी वीडियो हम बनाते जाएँगे आपके लिए। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये पूछ भी सकते हैं, या आप मुझे खुद भी सजेशन दे सकते हैं कि आपको कौन से टॉपिक पे दिक्कत आ रही है इस चैप्टर के अंदर, और तो मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बना सकता हूँ। सो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर बजाइएगा और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you very much.